जय हिंद साथियों। तो फाइनली एसएससी द्वारा SSC MTS and havaldar examination 2021 के लिए एग्जाम डेट का अनाउंस कर दिया गया है। तो चलिए बात करते हैं एग्जाम कब से होने वाले हैं। और दोस्तों आप लोग अपना एप्लीकेशन स्टेटस चेक कर लीजिए, क्योंकि बहुत सारे कैंडिडेट को कंटेंट्स not verify का प्रॉब्लम आ रहा है। तो आप लोग अपना एक बार एप्लीकेशन स्टेटस चेक कर लीजिए, जिससे आपको पता चल जाएगा कि आपका फॉर्म एक्सेप्ट हुआ है या फिर रिजेक्ट। तो आप लोगों को किस तरीके से चेक करना है स्टेप बाय स्टेप सारी जानकारी आज की इस वीडियो में देने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पर ज़रूर क्लिक कर लीजिएगा। और टेलीग्राम को ज्वाइन नहीं किया है तो उसे भी ज्वाइन कर लीजिए। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, क्योंकि दोस्तों जो भी अपडेट आता है सबसे पहले वहां पर सेंड कर दिया जाता है। सो आप लोग टेलीग्राम को जरूर ज्वाइन कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं कि इसका एग्जाम कब से होने वाला है। तो देखिए दोस्तों अभी हम एसएससी की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ चुके हैं और यहां पर देख सकते हैं लेटेस्ट न्यूज में एक अपडेट आप लोग को मिल जाएगा। यहां पर important notice MTS and havaldar examination 2021, तो इस पर हम क्लिक करते हैं। इस पर क्लिक करने के बाद इस पीडीएफ को हमें डाउनलोड कर लेना है। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि आपका एग्ज़ाम जो स्टार्ट होने वाला है वो 5 जुलाई से हो जाएगा और आपका एग्ज़ाम जो चलने वाला है वो 22 जुलाई तक चलेगा। अर्थात दोस्तों यहाँ पर 17 दिन तक आपका एग्ज़ाम चलने वाला है। सो दोस्तों टाइम बहुत ही कम रह गया है, ओनली दो महीने का टाइम आपके पास बचा है। तो आप लोग अपनी तैयारी स्टार्ट कर दिए। और दोस्तों आपकी बेस्ट तैयारी के लिए मैं आपको बताना चाहूँगा Pariksha app के बारे में। दोस्तों Pariksha app पर आप लोग को स्पेशल SSC MTS के लिए बेस्ट प्रैक्टिस कोर्स मिल जाएगा। यहां पर आप देख सकते हैं आपको ऐप को डाउनलोड करना है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप लोग इसे डाउनलोड कर लीजिएगा या आप इसे गूगल प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं। और यहाँ पर देखिए आपको स्पेशल SSC MTS का बेस्ट प्रैक्टिस कोर्स दिया जा रहा है। यहाँ पर देखिए इस कोर्स की वैलिडिटी जो है वो सिक्स मंथ है, तो आप अपने पूरे एग्जाम तक यहाँ से तैयारी कर सकते हैं। देखिए दोस्तों ये प्रैक्टिस कोर्स आपके लिए बेस्ट रहेगा, क्योंकि यहाँ पर जितने भी SSC MTS के सिलेबस दिए हैं सारे सिलेबस को यहाँ पर कवर किया गया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि चैप्टर वाइज जितने भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते हैं सबको यहाँ पर कवर किया गया है। और यहाँ पर आपको कंप्लीट प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन भी मिल जाएगा। सो आप लोग इसे एक बार एनरोल ज़रूर कीजिएगा। यहाँ पर देखिए इसका जो चार्ज रखा गया है वो थ्री फोर्टी नाइन रुपये रखा गया है, किंतु अगर आप Atul sir fifty code use करते हैं तो आपको यहाँ पर 50 परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा और आप ये कोर्स ओनली वन सेवेंटी फाइव रुपये में ही एनरोल कर पाएंगे। देखिए दोस्तों एक सौ पचहत्तर रुपये में ही आपको बेस्ट प्रैक्टिस कोर्स दिया जा रहा है। यहाँ पर आप अपना लाइव रैंक भी चेक कर पाएंगे। यहाँ पर देखिए दोस्तों बहुत सारे कैंडिडेट इसे अप्लाई कर रहे हैं, तो आप भी इसे अप्लाई कीजिए और अपनी तैयारी को बेहतर कीजिए। तो चलिए दोस्तों अब बात करते हैं आप लोग को अपना एप्लीकेशन स्टेटस किस तरीके से चेक करना है। तो चलिए हम सबसे पहले एसएससी की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाते हैं।
उसके बाद यहाँ पर आपको सबसे पहले लॉगिन करना है। आप अपना रजिस्टर आईडी और पासवर्ड डाल के यहाँ पर आपको लॉगिन करना है। तो चलिए मैं यहाँ से लॉगिन कर ले तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, हमने अपना रजिस्टर आईडी और पासवर्ड कैप्चा फिल करके लॉगिन कर लिया है। आप भी अपना रजिस्टर आईडी पासवर्ड फिल करके लॉगिन कर लेना। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा एप्लीकेशन स्टेटस का, तो इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपका एप्लीकेशन स्टेटस ओपन हो जाएगा। और यहाँ पर देखिए दोस्तों, एक प्रॉब्लम आ रही है कंटेंट नॉट वेरीफाई का। यहाँ पर देख सकते हैं registration status complete but content not verify, इसका क्या मतलब है। और यहाँ पर देख सकते हैं application received content not verify. पहले यहाँ पर दोस्तों प्रोविजनली एक्सेप्टेड दिखाता था, किंतु अभी यहाँ पर कंटेंट नॉट वेरीफाई दिखा रहा है। तो आप लोग भी अपना एक बार ज़रूर चेक कर लीजिएगा। अब बात करते हैं इसका मतलब क्या है कंटेंट नॉट वेरीफाई, इससे क्या प्रॉब्लम होने वाली है। तो देखिए दोस्तों, इससे आप लोग को कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। इससे पहले एसएससी ने एक नोटिस जारी किया था, यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो उसमें इन्होंने बताया था कि अब प्रोविजनली एक्सेप्टेड की जगह यहाँ पर कंटेंट नॉट वेरीफाई लिखा जाएगा। इस नोटिस में बिल्कुल साफ साफ बताया गया था। तो दोस्तों आप लोग ज़्यादा परेशान ना होइएगा। कंटेंट नॉट वेरीफाई का मतलब ये है कि आपका जो एप्लीकेशन है वो रिव्यू में गया है। अब देखिए दोस्तों, ये प्रोविजनली एक्सेप्टेड बहुत ही जल्द आ सकता है, या तो फिर जब ये अपना एप्लीकेशन स्टेटस रिलीज करेंगे एडमिट कार्ड के साथ, तब जाके आपको वहां पर अपना एप्लीकेशन स्टेटस देखने को मिलेगा। है दोस्तों, ऐसा प्रॉब्लम सभी कैंडिडेट के एप्लीकेशन में आ रहा है, तो आप लोग इससे ज़्यादा परेशान ना होइएगा। बाकी जैसा ही इसका एप्लीकेशन स्टेटस रिलीज करते हैं एसएससी के द्वारा, जब ऑफिशियली रिलीज होगा जिसमें बताया जाएगा कि फॉर्म एक्सेप्ट हुआ या रिजेक्ट, तब मैं आप लोग को इन्फॉर्म कर दूंगा। आप लोग चैनल पर बने रहिए। अभी यहाँ पर देखिए, ये केवल रिव्यू यहाँ पर दिखा रहा है कि अंडर रिव्यू में जा चुका है, तो इससे आप लोग ज़्यादा परेशान ना होइएगा, ऐसा प्रॉब्लम सभी में आ रहा है। तो चलिए दोस्तों, बाकी जब इसका एप्लीकेशन स्टेटस आता है तो मैं आप लोग को ज़रूर बताऊंगा। तो चलिए, वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर देना। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।